दन्नाहार थाना क्षेत्र के ग्राम नेकापुर में बीती उन्नीस अगस्त को रविपाल ने अपने ही सगे दादा दादी और बुआ को गोली मारकर घटना को अंजाम देकर फरार हो गया था, जिसमें बुआ की मौके पर ही मौत हो गई और दादा की इलाज के दौरान मौत हो गई। तथा हत्यारोपी रविपाल की मदद कर हत्या का षड्यंत्र रचकर नामजद अभियुक्त जानते हुए भी विनोद पाल पुत्र जदुनाथ सिंह निवासी किशनपुर जनपद औरैया ने अपने घर व ट्यूबवेल पर छिपाकर शरण दिया गया था तथा पुलिस से छिपाने की मदद की गई थी। पुलिस ने घटना के कुछ दिन बाद ही अपराधी रविपाल को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था और शरणार्थी विनोद पाल फरार चल रहा था, जिस पर मैनपुरी पुलिस अधीक्षक अजय कुमार पांडेय द्वारा बीस हजार का इनाम भी घोषित किया गया था, जिसको मुखबिर की सूचना पर दन्नाहार थाना प्रभारी ओम हरि वाजपेयी तथा अन्य पुलिसकर्मियों ने वांछित चल रहे अपराधी को अट्ठाईस अक्टूबर को करहल चौराहा मैनपुरी से गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार पर मुकदमा पंजीकृत कर जेल भेज दिया।